दोस्तों, आज हम आपको 100 साल पुरानी ऐसी नायाब और एंटीक चीजें दिखाने वाले हैं, शायद ही आपने पहले कभी ये चीजें देखी हो। दोस्तों, आज हम पहुंचे थे राजस्थान के चूरू जिले में। दोनों
सर मैं आपको बताना चाहूँगा, ये room heater है जो कि केरोसिन से ऑपरेटेड है और रनिंग कंडीशन में है।
अच्छा, मतलब कमरे को गर्म करने वाला हीटर।
हाँ यस यस। और अगर अपन इसमें स्प्रिट डालते हैं तो ये धुआं भी नहीं करेगा ना, और अच्छे से रूम गर्म हो जाएगा।
जी, धुआं भी नहीं करता सर। जी, और ये वाली
और दूसरा ये है, ये भी केरोसिन से चलता है, बड़ी सॉलिड इसकी टंकी है, सारी बॉडी ही सॉलिड है और ये केरोसिन से चलने वाला स्टोव है।
कैसे क्या है?
केरोसिन डालने की ये टंकी है, यहाँ से केरोसिन डलेगा, फिर इसको, इसके अंदर बत्ती है वो जलानी पड़ेगी।
जी। जी,
ये बत्ती को ऑपरेट करने का सिस्टम है, जितनी बत्ती को आप तेज करेंगे उतना ये हीट ज़्यादा देगा।
ज्यादा देगा।
बंद करना है तो आप बत्ती को स्लो एकदम कर दीजिए तो ये बंद हो जाएगा। इसको अपन डाल देते हैं तो ये बंद हो जाता है।
अच्छा। अच्छा, मतलब जैसे
ये इसका बंद करने का ढक्कन है। इसको अगर अपन जैसे जितनी देर चलना हो तो इसको हटा के रखना पड़ता है और उसके बाद में इस ढक्कन को ऊपर रख देते हैं और बत्ती को धीरे कर देते हैं तो ये बंद हो जाता है।
हाँ। और बाबू जी, ये जो स्टोव है ये कैसे काम करता है?
इसको भी पहले स्प्रिट या केरोसिन टंकी में डालना पड़ेगा
बहुत से ऐसे सिस्टम है, मैं भी आज इसको पहली बार ऑपरेट कर रहा हूँ, देखता हूँ। एक तो ये यहाँ से खुल रहा है, आप देखेंगे,
अच्छा, ये छोटी सी खिड़की भी खुलती है सर।
हाँ आप
जी।
लाइट अप करने के लिए।
देखेंगे इसमें से अपने को हीटिंग का पता चलता रहेगा कि किस तरह से कितनी हीट चल रही है।
हाँ जी।
फिर इसका ये एक मैंने लॉक खोला है और ये आप देखेंगे पूरा इस तरह से पलट गया है, कोई भी चीज़ जाम नहीं है।
बत्ती ऊपर नीचे
आप देख सकते हैं किस तरह से बत्ती ऊपर नीचे हो रही है। ये इसका सिग्नल भी है बत्ती का, आप देखेंगे बत्ती ऊपर नीचे होती हुई दिखाई दे रही है सर आपको, बिल्कुल दे रही है।
बिल्कुल दिखाई दे रही है सर। जी।
तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये चीज़ें आज भी वर्किंग है और चलने को तैयार है। और अब अपन इसको मेड इन भी दिखाएंगे, इस पे क्या लिखा हुआ है ये अपना प्रमाण खुद देगी। हाँ बिल्कुल उन्नीस सौ इक्यावन है
आ, शब्द लिखे हुए
Made in
और ये मेड इन आप यहाँ पे दिखाएं क्या लिखा हो,
made in England.
England.
Made in England, बिल्कुल ये इसका पेटेंट राइट दिखा सकते हैं। यहाँ पे से आपको ये भी देखने का ऑप्शन भी है कि इसमें अभी केरोसिन कितना है। देखेंगे यहाँ पे ग्लास का यूज किया गया है, शीशे का, जिससे पता चलेगा कि कितना केरोसिन अभी इसमें है।
जी सर। जी।
और ये ढक्कन है, इसको खोल के इसमें केरोसिन डलेगा। और सर इसका वेट भी बहुत हैवी है, तो आप देखेंगे कि इस तरह का अगर हैवी ड्यूटी स्टोव बना हुआ हो तो मेरे समझ में तो दो चार पीढ़ी तक भी इसका कुछ नहीं बिगड़ेगा।
जी।
इसमें मेरे हिसाब से पुराने ज़माने में सिर्फ बत्ती चेंज करनी पड़ती थी, बहुत समय के बाद में जब बत्ती खत्म हो जाती तो बत्ती नई डल जाती थी।
जी।
सर आप नीचे देखते हैं, ये मेरे को कास्ट आयरन समझ में आ रहा है, पूरा ही कास्ट आयरन में बना हुआ है। कुछ चद्दर का भी यूज़ किया गया है, जिस पत्ती को मैं खोल रहा हूँ इसमें ये चद्दर का यूज़ है। बाद बाकी आप देखेंगे ऊपर का पीस और नीचे का पीस कास्ट आयरन में है, ये चद्दर में बना हुआ समझ में आ रहा है।
बहुत ही नायाब चीज़ है।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आप भी पुराने समय की इन चीजों को अपनी आंखों से निहार चुके होंगे। और दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया बाबूजी का, जिन्होंने एंटीक चीजें आपको दिखाने के लिए संभालना स्टार्ट की थी और आज इसी क्रम में इस कार्य को आ, सर आगे बढ़ा रहे हैं। आ, सर कोई आपसे कांटेक्ट कैसे कर सकता है?
सर आप मेरे को व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं nine six six zero five two six seven nine four और आप इस पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। कॉलिंग में थोड़ी परेशानी रहेगी, व्हाट्सएप पे सभी को जवाब दिया जाएगा, बताया जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद sir।
Thank you sir.